बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज एक खास कार्यक्रम लेके आया हूं होलाष्टक के बारे में। होलाष्टक में किया गया एक कार्य इस होली से लेके अगली होली तक आपके परिवार के समस्त लोगों के जीवन की विघ्नों को दूर कर देगा। इस विषय की सुंदर जानकारी हम आपको दें, लेकिन उसके पहले एक खास जानकारी है। यदि आप किसी भी प्रकार की विघ्न बाधाओं से परेशान हैं या आपके जीवन में समस्याओं का एक तरह से अंबार लगा हुआ है, तो मेहनत तो हर व्यक्ति उन समस्याओं को दूर करने के लिए करता है, परंतु astrology अर्थात भारतीय ज्योतिष का उपाय बहुत कारगर साबित होता है, क्योंकि कहा गया है भाग्यम फलतु सर्वदा न च विद्या न पौरुषम। तो आपको इधर उधर दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। अपने घर में बैठ करके अपना मोबाइल उठाइए, गूगल पे जाइए, W W W dot astro tak dot com पे जा कर के विनोद भारद्वाज प्रोफाइल को सिलेक्ट करिए और अपने क्वेश्चन को लिख भेजें। एक उपाय आपके विघ्नों को दूर करने में सक्षम होता है, क्योंकि कहा गया है किसी के द्वारा बताया गया रास्ता निश्चित रूप से आपके लक्ष्य तक आपको पहुंचा देता है। यदि आप यहाँ से हमसे फ़ोन से बात करना चाहते हैं तो सादर आमंत्रित हैं, यहाँ से हमसे आपसे बात भी हो सकती है। अब बात करते हैं होलाष्टक की। देखिए, 22 मार्च से 28 मार्च तक ये 8 दिन बेहद महत्वपूर्ण होते हैं। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। केवल केवल भगवत भक्ति, पूजा पाठ निश्चित रूप से फलदायी सिद्ध होता है। इस होलाष्टक में एक उपाय मैं आपको दे रहा हूं, यह उपाय ध्यानपूर्वक सुनिएगा और इसे अपनाने का प्रयास करिएगा। जिस दिन होलाष्टक प्रारंभ हो, अर्थात 22 मार्च को प्रातःकाल स्नान कर लें, जहां तक हो सके रेड़ के 2 डंडे ले आएं और उनकी और उनकी लंबाई कितनी होनी चाहिए, एक हाथ, किसी के भी हाथ से, घर का कोई भी व्यक्ति हो उसके हाथ से एक हाथ, राइट हाथ से एक हाथ का आप 2 डंडा ले आए। 2 डंडे ले आकर के अपने घर के पिछवाड़े या अगवाड़े में उसे स्थापित कर दें, सीधा सीधा आप जो खड़ा कर दें।
खड़ा करने के बाद आप गोबर के उपला, गोबर भी अगर गाय का है तो ज़्यादा अच्छा माना जाता है, छोटे-छोटे आप जो उपले बनाएं और यह उपले जितने लोग आपके घर में हैं उतनी संख्या में होने चाहिए। बनाने के बाद एक-एक करके उन जो डंडों के पास ये गोबर का उपला रख दें। इसके साथ-साथ घास फूस और जो लकड़ी धीरे-धीरे आठ दिनों में एकत्र कर लें। इसके बाद जिस दिन holika dahan हो उस दिन आपके परिवार में जितने लोग हैं उतनी बार होलिका की परिक्रमा करिएगा, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की ओर, अर्थात राइट हाथ की ओर से घूमते हुए लेफ्ट हैंड की तरफ आपको आना है और घूम करके यह सारा जितना भी आपने ये सब चीज़ें स्थापित की है सबको ले जा करके होलिका में डाल दें। यह आप डालेंगे तो मानो आपके घर के आपके घर के हर व्यक्तियों के जीवन की विघ्न बाधा इस होली से लेके अगली होली तक दूर हो जाएगी। और यह क्यों ना दूर हो, क्योंकि होली स्वयं सिद्ध मुहूर्त है। होली में किया जाने वाला कार्य पूरे वर्ष को प्रभावित करता है। पूरा वर्ष आपका आने वाला वर्ष शुभ हो, हर प्रकार से आपके जीवन में जीवन में खुशियां आएं, आपका व्यापार स्थिर हो, आपके घर में शांति हो। इसलिए यह उपाय बेहद महत्वपूर्ण है, आप इसे जरूर करें। और अंत में हमारे कार्यक्रम को शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि यह विशेष कार्यक्रम है। और एक बार आप ओम नमः शिवाय लिख करके अपनी मुहर इस कार्यक्रम पे जरूर लगाइएगा। आपको कैसा लगा कार्यक्रम, ओम नमः शिवाय लिख देंगे तो हम समझ जाएंगे। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।